Hello everyone, आईए देखते हैं आज का Divine संदेश क्या है आपके लिए? Divine आपको क्या guide करना चाहते हैं आज के दिन में? इस Shuffle Dix से हम लेंगे card और card क्या है? Three of Wands का. आपको ये guide कर रहे हैं Universe Divine आज के दिन में कि आपको ऐसा लग सकता है कि वर्तमान में आपको बहुत ज़्यादा अपने results का weight करना पड़ रहा है लेकिन यकीन मानिये कि कुछ भी आकारण नहीं होता है अगर आज इंतजार कर रहे हैं तो कल उस इंतजार की भरपाई उस इंतजार में किये गए एक एक शन में जो effort आपने डाला है उसका answer Divine आपको जरूर देंगे आपको बताएंगे कि आपने इस चीज में अगर इंतजार किया तो ये क्यों नहीं हो रही थी उस वक्त क्यों नहीं हो रही थी और आज क्यों हो गई जो भी outcome रहेगा लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि जब situations हमारे favor में नहीं होती है या आने वाले समय में favor में होने वाली होती है तो Divine हमसे wait कर आते हैं ये जो waiting period है ये हमारे hard work, हमारे manifestation, हमारी तपस्या का period है जहां पर हम अपनी योगबल से चीज़ों को सिद्ध करते हैं महनत करते हैं, अपनी energy को alignment में लेकर आते हैं और अपनी चीज़ों पर focus करके impossible चीज़ों को भी possible कर जाते हैं सिर्फ किससे? अपनी hard work से कि अगर देरी हो रही है तो किसी अच्छी चीज़ के लिए देरी हो रही है कुछ अच्छा होने वाला है तो ऐसे में आपको चाहिए कि आप देरी की वज़े से निराश ना हो आपको चाहिए कि आप ऐसे निराश होकर ये pre-judge न करें कि ये तो होगा ही नहीं किसी भी situation को pre-judge नहीं करना है until or unless आपके हाथ में result ना आ जाए ठेक है खूब पहनत करनी है वो spark, वो potential आपके अंदर होना चाहिए कि आप बात तक लड़ते रहे result कुछ भी होगा लेकिन आप हर नहीं मानेंगे आप कर्म योगी है आप कर्म करने के लिए ही आए है आप कर्म करने के लिए ही सज्ज है क्योंकि कर्म पर आपका अदिकार है कर्म आपके बश्च में है अगर आप किसी भी चीज को रोकेंगे तब ही समय नहीं रुकेगा लेकिन आपका अगर कुछ positive होने वाला भी होगा तो आप उसे अपने zero effort से फिर zero कर लेंगे, मतलब अपने ही काम को खराब कर लेंगे, तो इंतजार से डरिये नहीं, कुछ अच्छा ही होगा, और अपनी तरफ से महनत और अपने कर्म करते रहे हैं, ठेक है? So guys, ये था आज का divine का संदेश, hope इससे आपको कुछ न कुछ guidance मिली होगी, अपना बहुत ज़्यादा खयाल रखी, thank you so much, bye, take care.